चलिए आज श्री शनि चालीसा को हिंदी में अनुवाद करते हैं। जय गणेश गिरजा सुवन, मंगल करत कृपान, दीनन के दुख दूर करें, कीजिए नाथ निहाल। हे गिरी राजपुत्र गणेश, आपकी जय हो, आपकी जय हो। आप मंगल करता एवं कृपा करने वाले हैं। हे नाथ, दीनों के दुख को दूर करके आप प्रसन्नता प्रदान करें। जय जय श्री शनिदेव प्रभु, सुनहु विनय महाराज, करहु कृपा हे रविनंदन, रखहु जन की लाज। हे प्रभु शनिदेव, आपकी जय हो। हे सूर्य पुत्र, आपको मेरी विनती सुनकर कृपा कीजिए, आप लोगों को लज्जा की रक्षा कीजिए। जयति जयति शनिदेव दयाला, करत सदा भक्तन प्रतिपाला। हे दया करने वाले शनिदेव, आपकी जय हो, जय हो। आपका सदा भक्तों का पालन करते हैं। चारु भुजा तनु श्याम विराजे, माथे रतन मुकुट छवि साजे। आपकी चार भुजाएँ हैं, शरीर पर श्याम लता की शोभा है, मस्तक पर रत्नों से जटिल मुकुट शोभामान है। परम विशाल मनोहर भाला, दे दृष्टि मुकुटी विकराला। आपका ललाट अत्यंत विशाल एवं मन को हरने वाला है। आपकी दृष्टि टेढ़ी है और भौं विकराल है। कुंडल सरवन चमा चम चमके, ही माला मुक्तन मणि दमके। आपके कानों में कुंडल की चमकते हैं तथा छाती पर मुक्तामणि की माला विराजमान है। कर में गदा त्रिशूल कुठारा, पल्ली बीच कहीं आ रही संघारा। आपके हाथों में गदा चित्र मान है, कुठार ब्रिजमान है। आप एक आप एक अग्र में शत्रुओं को संहार कर देते हैं। आप एक ही बार में शत्रुओं को संहार कर देते हैं। पिंगल कृष्ण छाया नंदन, यम कोन्द्र रौद्र दुख भजन। आप दुष्टों का नाश करने वाले पिंगल कौन छाया नंदन, आप माता छाया का नंदन है। यम कौन अस्त्र और रौद्र। सौरी मनसानी दशा नामा, भानुपुत्र पूजहि सब कामा। सौरी मंद शनि और सूर्य पुत्र, आपके यह दस नाम है। इन पर सभी का काम जब सभी कामनाएँ पूरी कर देते हैं, इन नामों से सभी कामनाएँ पूरी कर देते हैं। जा पर के जा पर प्रभु प्रसन्न हो जाई, रंग कहूँ राह करे क्षण माही। हे प्रभु, आप जिस पर प्रसन्न हो जाते हैं, उन दरिद्र को भी एक क्षण में राजा बना देते हैं। पर्वत तृण होई निहारत, तृणहु को पर्वत करी डाले। आपकी दृष्टि पड़ते ही पर्वत भी तिनके के समान हो जाते हैं और तिनके को आप पर्वत बना देते हैं। आ राज मिलन बन राम ही दिन्हा, कह कह की मति हर ही लिन्हा। जब भगवान राम का राज तिलक होने जा रहा था, उस समय आपकी कैके की बुद्धि भ्रष्ट करके राम जी को वन भेजा दिया। वन में मृग कपट दिखाई, मातु जानकी गए चुराई। वन में भी आपकी माया मृग की रचना कर दी, जिनसे माता जानकी को अपहरण हो गया। लख नहीं सकती बिकल गरी डाला, मची दल में अहंकारा। लक्ष्मण को शक्ति प्राण से आपने व्यथित कर दिया, जिससे राम दल में हाहाकार मच गया। रावण की गति मति बोराई, रामचंद्र सो बैर बढ़ाई। रावण जैसे विद्वान की आप बुद्धि भ्रष्ट कर दी, जिससे कर दी थी, जिससे वह विपक्षित होकर भगवान श्री राम जी से शत्रुता कर बैठा। दियो की टिकड़ी कंचन लंका, बजी बजरंग वीर को डंका। सोने की लंका को आपने मिट्टी में मिला दिया और वीर बजरंग बली को यश बढ़ा दिया। निपु बिकर पर तू ही पगु धारा, चित्र मयूर निगल ही गए हारा। राजा विक्रमादित्य पर आपका चरण पड़ा और दीवार पर टंगा मोर का चित्र रानी को हार निगल गया। हार नौ लखा लाग ही चोरा, हाथ पैर दरबार तोड़ा। राजा विक्रमादित्य पर उस नौलखे हार को चोरी का आरोप लगा और उनके हाथ पैर तोड़ दिए गए। भारी दशा निष्कृष्ट दिखावे, तेल ही घले कोलू चलवावे। राजा को अपने अत्यंत निर्मत स्तर तक पहुंचा दिया, उन्हें तेली के घर में कोल्हू चलवाना पड़ा। विनय राम दीपक मह किन्हो, तब प्रसन्न प्रभु है सुख दिन्हो। जब उन्होंने दीपक राग में आपकी प्रार्थना की, तब आपने प्रसन्न होकर उन्हें सुख प्रदान किया। जय हो शनिदेव। हरिचंद्र निपर नारी बिकारी, आप हूँ भरे डोम घर पानी। राजा हरिचंद्र पर आपकी दृष्टि पड़ी और उनके अपनी पत्नी का विक्रम कर विक्रय करना पड़ा। डोम के घर में रहकर उन्हें निष्कृष्ट काम करना पड़े। तैसे नल पर दशा सिरानी, भूजी मीद कूद गई पानी। उसी प्रकार जब राजा नल पर आपका दशा आई तो भूनी हुई मछली को भी पानी में कूदना पड़ा। श्री शंकर ही गयो जब जाही, पार्वती सुख सती कहाई। जब शंकर जी पर आपकी दृष्टि आई तो उनकी पत्नी को हवन कुंड में जलाकर भस्म होना पड़ा। तनिक बिलोकत ही कर रीसा, नौर गो गयो गौरी सुत सीसा। अहिल्या क्रोध वाली दृष्टि को देखकर ही गौरी पुत्र का सिर धड़ से अलग होकर आकाश में उड़ गया। पांडव पर है दशा तुम्हारी, बची द्रौपदी होए उद्धारी। पांडव पर पुत्र को आपकी दशा अत की उनकी पत्नी द्रौपदी निवस्त्र होते होते बचे। कौरव की भी गति मति मारो, युद्ध महाभारत कर ही डालो। कौरव की बुद्धि का भी आपने हरण कर लिया था, जो विवेक शून्य होकर महाभारत जैसा युद्ध कर बैठे। रवि कह मुख मध्य धरि तत्काला, लेकर कुदी पर ओ पताला। सूर्य जैसे शक्ति वाले देवता को अपने मुँह में डालकर आप तुरंत पताल को चले गए। शेष देव लखी विनती लाही, रवि को मुक्ते दियो छुड़ाई। जब सभी देवता मिलकर आपको प्रार्थना करने लगे, तब आपने सूर्य को मुँह से बाहर निकाला। जय हो शनिदेव। बाहर प्रभु के साथ सुजाना, हद्दिर्गज गर्भद मृक्षवाना। यह सभी जानते हैं कि आप पास सात प्रकार के वाहन हैं, घोड़ा, हाथी, गधा, हिरन, कुत्ता। जम्बुक सिंह आदि नर धारी, जो फल ज्योतिष कहत पुकारे। सियार और शेर इस सभी वाहनों को फल ज्योतिषियों को द्वारा अलग अलग बताए गए हैं। गज वाहन लक्ष्मी गृह आवे, हत्ते सुख संपत्ति उपजावे। हाथी के वाहन से घर में लक्ष्मी का आगमन होता है और घोड़े के वाहन से घर में अपार सुख संपत्ति आती है। गर्भधानी करे बहु काजा, सिद्ध सिद्ध करे राज समाजा। गधे की सवारी से हानि होती है और बहुत से कार्य विनष्ट हो जाता है। सिंह की सवारी से राजा समाज में सिद्धि को प्राप्ति होती है।
जब बुद्धि नष्ट कर डारे, मृदे कष्ट प्राण संहारे। सियार वाहन में बुद्धि का नाश होता है और मृग वाहन कष्ट देकर प्राणों को संहार करता है। जब आवहु प्रभु स्वान सवारी, चोरी आदि हुए डर भारे। जब स्वामी कुत्ते की सवारी पर आते हैं तब चोरी आदि तो होती ही है, अत्यंत भय भी बना रहता है। तैसे चारी चरण हनामा, स्वर्ण लोहा चांदी और तामा। उसी प्रकार नव जाति शिशु का पाया देखा जाता है, वही भी सोने लोहे चांदी और तांबे के अर्थ चार के होते हैं। लोहा चरण पर जब प्रभु आवे, धन जन संपत्ति नष्ट करावे। जब स्वामी लोहे के चरण पर आते हैं तब धन जन और संपत्ति सब कुछ नष्ट हो जाता है। समता ताम्र जन शुभकारी, स्वर्ण स्वर शुभ मंगल भारी। तांबा और चांदी के दोनों पावे समान रूप में शुभ दायक है। सोने को पाया सभी सुख प्रदान करके भारी मंगल करने वाले हैं। जो यह शनि चरित नित गावे, कबहु न दशा निष्कृष्ट सतावे। यदि कोई व्यक्ति इस शनिवार को Shani chalisa का नित्य गान करता है, जो इसे कभी निष्कृष्ट दशा नहीं सताती, प्रभु उसको कभी दुख और पीड़ा नहीं देते। अद्भुत नाथ दिखावे लीला, करे शत्रु के नसी बलि दीला। स्वामी आश्चर्यजनक लीलाएं दिखाते हैं और शत्रुओं को नशे तथा बल छीन कर ले देते हैं। जो पंडित सुयोग बुलावे, विधिवत शनि ग्रह शांति करावे। यदि कोई व्यक्ति सुयोग पंडित बुलाकर विधिवत शांति ग्रह की, की शांति करवाता है। पीपल जल शनि दीप से चढ़ावे, दीप दान बहु सुख पावे। shaniwar ke din पीपल जल चढ़ाता है और वह दीप जलाता है तो उसे अत्यंत सुख मिलता है। कहते समन राम सुंदर प्रभु दासा, शनि सुमृत सुख होत प्रकाशा। जो प्रभु के सेवा राम सुंदर की जी कहते हैं कि शनिवार को ध्यान करते हैं, सुख रूपी प्रकाश की चमक स्वतंत्र फैल जाती है। जो मनी शनिवार के दिन भगवान का ध्यान करता है, पूजन करता है, दीप जलाता है, पीपल में जल डालता है, वह सूर्य चमक और प्रकाश से फैल जाता है। उनके घर में खुशियाँ आती हैं, सुख शांति आती है। पाठ शनिचर देव को कियो भक्त तैयार, करट पास चालीसा दिन हो भव सागर पार। भक्त ने इस Shani chalisa को तैयार किया है। इस चालीसा को पढ़ने तक पाठ करने से भव सागर पार कर जाता है। यह चालीसा को पढ़ने से हर कष्ट दूर कर भव सागर पार कर जाता है। एक बार बोलिए शनि भगवान की जय। और यह चालीसा शनिवार को जरूर पढ़े, हर कष्ट हर दुख हरण करेंगे शनिदेव। और जयकारा लगाते हुए एक बार बोले जय जय शनिदेव।